Good day to all of you. मैं आशा करता हूँ कि आप सभी ने राइटर के एडवांस भाग को सही प्रकार से सीखा होगा, क्योंकि राइटर थ्री यहीं पर पूरा होता है। अगले क्लास में आप सभी का प्रैक्टिकल टेस्ट लिया जाएगा और उसके बाद Computer Shiksha के द्वारा आपका एक रिटन टेस्ट लिया जाएगा। आज की क्लास में आप सभी राइटर तीन में जो भी सीखा, जो भी सिखाया गया है, उन सभी ऑप्शंस में से कुछ ऑप्शन का रिवीजन करेंगे। क्या आप बता सकते हैं मैक्रो से क्या होता है? मैक्रो की मदद से आप मैसेज को रिकॉर्ड कर सकते हैं, जिसे आप बार बार टाइप करते हैं, जिसे आप बाद में कभी भी और किसी भी पेज पर उपयोग कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं कस्टमाइज से क्या होता है? कस्टमाइज ऑप्शन की मदद से आप मेनू बार को कस्टमाइज कर सकते हैं, उसके ऑप्शंस को भी कस्टमाइज कर सकते हैं और खुद से भी अपने नाम का मेनू बना सकते हैं अथवा कोई भी टूल बार बना सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं ऐसे कौन से कैरेक्टर होते हैं जिन्हें आप बैक स्पेस और डिलीट की मदद से नहीं हटा सकते हैं? इन्हें आप नॉन प्रिंटिंग कैरेक्टर कहते हैं। यह ऐसे कैरेक्टर हैं जिनका उपयोग करते समय ये आपके डॉक्यूमेंट में सभी दिखाई देते हैं, लेकिन प्रिंट करते समय यह प्रिंट नहीं होते। क्या आप बता सकते हैं फील्ड नेम में से शेडिंग हटाने के लिए क्या करेंगे? फील्ड नेम की मदद से आप जो टाइम, डेट, अथर इत्यादि को अपने पेज पर इंसर्ट करते हैं तो इन पर आई हुई शेडिंग को हटाने के लिए फील्ड शेडिंग का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं सिलेक्शन मोड में स्टैंडर्ड और ब्लॉक एरिया मोड में क्या अंतर होता है? सिलेक्शन मोड में स्टैंडर्ड सिलेक्शन के उपयोग से आप किसी भी लाइन को सेलेक्ट करेंगे तो वह लाइन वैसे ही सेलेक्ट होगा और ब्लॉक एरिया की मदद से आप टेक्स्ट वाइज सेलेक्ट कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं स्टैंडर्ड टूल बार को कैसे हाइड करते हैं? शॉर्टकट तरीके से हाइड करने के लिए स्टैंडर्ड टूल बार के राइट साइड में ड्रॉप डाउन बटन पर क्लिक करें और एक बॉक्स ओपन होगा। उस बॉक्स में क्लोज पर क्लिक करें, जिससे स्टैंडर्ड टूल बार हाइड हो जाएगा। क्या आप जानते हैं नेविगेटर से क्या होता है? नेविगेटर से आप यह जान सकते हैं आपकी फाइल में क्या-क्या एक्टिव है। उदाहरण के लिए मान लीजिए आपने कुछ पिक्चर इंसर्ट किया है और आप जानना चाहते हैं कि कितने पिक्चर हैं तो नेविगेटर की मदद से जान सकते हैं। इस प्रकार से आप टेबल, इमेज, हाइपरलिंक, सेक्शन इत्यादि को देख सकते हैं, उनकी काउंटिंग कर सकते हैं।
आइए आज की क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने कंप्यूटर को ऑन करें और फिर राइटर की फ़ाइल को ओपन करें। अब सामने दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें। उसमें जो फॉर्मेटिंग किया गया है, वह फॉर्मेटिंग करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो को देखकर अब अपने टेक्स्ट जो हमने पैराग्राफ टाइप किया या लाइन जो भी आपने टाइप किया है, तो उसकी फॉर्मेटिंग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कोई भी फॉर्मेटिंग करने से पहले हमें अपने लाइन, टेक्स्ट, पैराग्राफ को सेलेक्ट करना होता है। सेलेक्ट आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं। हमने यहाँ पे माउस या टचपैड के द्वारा सेलेक्ट कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सेलेक्ट करने के बाद आप अपने पॉइंटर को यहाँ पे लेकर आए, क्लिक करें फॉन्ट साइज पे और यहाँ से अपने टेक्स्ट की लाइन या पैराग्राफ के साइज को बढ़ा लें। उसके बाद बोल्ड कर लें, जैसे कि दिखाया जा रहा है वीडियो में। फिर उसके बाद फॉन्ट स्टाइल से आप अपने टेक्स्ट के पैराग्राफ के लाइन के राइटिंग को चेंज कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप अलाइनमेंट सेट करें, जस्टिफाई कर लें यहाँ से। उसके बाद आप अपने पैराग्राफ को अनसेलेक्ट करें और यहाँ पे बीच में अपने कर्सर को रखें और फिर एंटर बटन का उपयोग करें। फिर दूसरे लाइन पे यहाँ पे पॉइंटर को रखें, कर्सर को, और फिर एंटर बटन का उपयोग करें, जिससे कि आपका यह पैराग्राफ दो दो लाइन में डिवाइड हो गया। अब पहले वाले लाइन जो आपका है दो, ऊपर सेलेक्ट कर लें इसे। सेलेक्ट करने के बाद आप इसके फॉन्ट के कलर को चेंज करें। उसके बाद यहाँ पे बुलेट्स और नंबरिंग का उपयोग करें यहाँ पे। फिर अगले दो लाइन को सेलेक्ट करें, इसको हमने अंडरलाइन किया। फिर यहाँ से इसके, इसको हाईलाइट किया हमने। फिर अगले दो लाइन को सेलेक्ट कर लें। उसके बाद फिर यहाँ पे दूसरे लाइन पे बुलेट्स और नंबरिंग का उपयोग करें, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है। अगले लाइन को सेलेक्ट कर लें। उसके बाद आप अपने पॉइंटर को यहाँ पे लेकर आएँ और इसके बैकग्राउंड के कलर को चेंज करें।
इस तरह से आप अपने पैराग्राफ, लाइन या टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अब आप इसे सेक्शन की मदद से पैराग्राफ को दो भागों में डिवाइड करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो को देखकर अब सीखते हैं कि सेक्शन विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं और उससे क्या होता है। इसके लिए जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अपने लाइन, पैराग्राफ, टेक्स्ट जो भी आपने टाइप किया उसे सेलेक्ट कर लें। उसके बाद इंसर्ट पे जाएं, यहाँ पे क्लिक करें, सेक्शन विकल्प पे क्लिक करें। अब देखें एक बॉक्स आएगा। इस बॉक्स के अंदर अलग-अलग ऑप्शंस दिए गए हैं। पहला ऑप्शन बाय डिफॉल्ट सेलेक्ट होता है सेक्शन, अगर सेलेक्ट नहीं है तो इसे सेलेक्ट करें और इसके अंदर न्यू सेक्शन जैसे नाम दिया गया, यहाँ पे आप कोई भी सेक्शन का नाम टाइप कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ से अपने सेक्शन को कॉलम्स विकल्प के द्वारा डिवाइड कर सकते हैं। कितने जो भी आप पैराग्राफ या लाइन जो भी है उसको कितने सेक्शन में रखना चाहते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, जो भी है आप यहाँ से डिवाइड कर सकते हैं। यहाँ से आप उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं तो सारे यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ से उसके बाद आप उसके विड्थ और स्पेसिंग को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे आप उसके लाइन के डिज़ाइन दे सकते हैं, कैसे डिज़ाइन रखना चाहते हैं अपने सेक्शन को। आप उस लाइन के हाइट को भी बढ़ा सकते हैं, उसके पोजीशन को यहाँ से दे सकते हैं। यहाँ से आप उसके अगले विकल्प से इंडेंट से अपने सेक्शन के इंडेंट को भी दे सकते हैं, बिफोर कर सकते हैं, आफ्टर कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे उसका फॉर्मेट भी दिखाएगा कि आप इंडेंट कितना बढ़ा रहे हो, कैसे हो रहा है। उसके बाद आप यहाँ से उसके बैकग्राउंड के कलर को भी चेंज कर सकते हैं।
जो भी यहाँ पे आपको कलर पसंद आए आप यहाँ से ले सकते हैं। एज के अंदर दो कलर और ग्राफिक हमने कलर चूज़ किया है। यहाँ से आप उसके फुट नोट और एंड नोट को दे सकते हैं, नहीं देना है छोड़ सकते हैं आप। इंसर्ट करना चाहते हैं इंसर्ट कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं, यहाँ से रीसेट कर सकते हैं जो भी चेंजेस किए हैं आपने। आपको अगर रीसेट नहीं करना है तो आप इंसर्ट कर लें। अब देखें कि आपने जो पैराग्राफ या लाइन टाइप किया है वह दो भागों में बट गया, क्योंकि हमने वहाँ पे दो भाग में डिवाइड किया था। इस तरह से आप सेक्शन विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अब एक टेक्स्ट फ्रेम इंसर्ट करें और उसमें कुछ टाइप करें। टेक्स्ट फ्रेम के अंदर बैकग्राउंड कलर चेंज होना चाहिए और इसके बॉर्डर पर हाइपरलिंक अटैच होना चाहिए। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि अपने राइटर के पेज पे फ्रेम विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं या फ्रेम को कैसे लगाते हैं और इससे क्या होता है। इसके लिए आप सभी, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, अपने पॉइंटर को इंसर्ट मेनू बार के विकल्प पे लेकर आएँ, क्लिक करें यहाँ पे। उसके बाद फ्रेम पे क्लिक करें, यहाँ पे एक बॉक्स आ जाएगा। अब इसके अंदर सबसे पहला ऑप्शन है टाइप, जो बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट है। अगर आपका सेलेक्ट नहीं आ रहा है तो आप टाइप विकल्प को सेलेक्ट करें। यहाँ से आप उसके साइज के विड्थ को बढ़ा सकते हैं फ्रेम के, जैसे आपको दिखाया जा रहा है। इसे ऑटोमेटिक कर लें। जो भी आप इसमें चेंजेस करेंगे जिस बॉक्स के ऊपर, वहाँ पे सही का निशान बन जाएगा। उसका मतलब होगा कि आपने वह ऑप्शन को सेलेक्ट किया है। फिर आप यहाँ से उसके हाइट को बढ़ा लिया, आपने यहाँ से पोजीशन देख सकते हैं कहाँ रखना है, लेफ्ट में, राइट में, सेंटर में। सेंटर पे यहाँ सेलेक्ट कर लें, सेंटर में। उसके बाद आप उसको अभी आपने हॉरिजॉन्टल किया, उसके बाद आप वर्टिकली के पोजीशन को दे सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे पैराग्राफ के एरिया को दे सकते हैं, कहाँ से कहाँ तक रखना है आपने, जो भी है यहाँ पे paragraph area, paragraph text area, left page border, इसमें से जो भी ऑप्शन आपको रखना है आप किसी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। नहीं रखना है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद आप अगले ऑप्शन पे आ जाएं, ऑप्शंस। यहाँ पे आप अपने फ्रेम के नाम को दे सकते हैं, जिस नाम से भी आप रखना चाहें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। नहीं रखना चाहते नाम, अगले ऑप्शन पे आ जाएं। ये आपका रैप विकल्प है। यहाँ पे देखिए अलग-अलग ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको जो भी ऑप्शंस रखना है सेलेक्ट कर सकते हैं आप यहाँ से। यहाँ पे उसके डिज़ाइन भी दिखाया गया है, फॉर्मेट भी दिखाया गया कि कौन से ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे तो आपका फ्रेम कैसे आएगा। अगर आप उस बॉक्स के अंदर हाइपरलिंक देना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपने हाइपरलिंक को दे सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे आप अपने जो भी लिंक देना चाहते हैं उसके साइट को यहाँ पे टाइप करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे हमने W W Computer Shiksha dot O R G type किया। उसके बाद यहाँ पे हमने नाम दिया सी एस। फिर अब आप बॉर्डर लगाना चाहते हैं, बॉर्डर लगा सकते हैं यहाँ से अपने फ्रेम पे। यहाँ पे बॉर्डर के अलग अलग टाइप्स दिए गए हैं, जो भी आपको बॉर्डर सेट करना है आप सेलेक्ट कर लें। उस बॉर्डर के स्टाइल को, लाइन के स्टाइल को चेंज कर सकते हैं यहाँ से। अलग अलग प्रकार के यहाँ पे लाइन के स्टाइल हैं। आप शैडो भी दे सकते हैं बॉर्डर का, कलर को भी चेंज कर सकते हैं यहाँ से, बॉर्डर के स्पेस को भी दे सकते हैं। कलर चेंज करना है आप यहाँ पे क्लिक करें। जो भी अब इस बॉक्स के अंदर बहुत सारे कलर आ जाएंगे, इनमें से जो भी कलर आपको अच्छा लगे उसे सेलेक्ट कर लें। अगर आप अपने फ्रेम के बैकग्राउंड को देना चाहते हैं तो बैकग्राउंड विकल्प पे क्लिक करें यहाँ पे। अब देखें यहाँ पे एज, कलर और ग्राफिक्स दो ऑप्शंस दिए गए हैं। कलर चूज करेंगे तो कलर आएगा, अगर ग्राफिक चूज करेंगे तो ग्राफिक आएगा। हमने कलर को सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पे कलर दिखा रहा है। जो भी आपको कलर अच्छा लगे यहाँ पे कलर को सेलेक्ट कर लें। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है कॉलम्स। यहाँ से अपने फ्रेम को कितने भागों में बांटना चाहते हैं यहाँ से डिवाइड कर सकते हैं। उसके बाद आप ओके कर दें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, ये आपका राइटर के पेज पे फ्रेम इंसर्ट हो गया। आप इसे पिक करके जहां चाहें रख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब आप इसको पिक करके रखेंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस लिख के आ रहे होंगे, क्योंकि हमने इसके अंदर हाइपरलिंक लगा के रखा है। आप अपनी इस फ्रेम के साइज और हाइट और विड्थ को बढ़ा सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब यहाँ से हम डायरेक्टली हाइपरलिंक ओपन करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना होगा, अब इस टेक्स्ट फ्रेम के अंदर आपको टेक्स्ट टाइप करना है तो आप यहाँ पे टेक्स्ट टाइप करें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। फ्रेम के अंदर आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब तक आपका इस, आपका पॉइंटर यहाँ पे, जब तक आपका पॉइंटर इस फ्रेम के आसपास रहेगा, जो हमने हाइपरलिंक दिया है उसका नाम लिखा हुआ आ जाएगा यहाँ पे, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप फ्रेम विकल्प का उपयोग कर सकते हैं और उसके साथ में बहुत सारी चेंजेस भी कर सकते हैं। अब आप Endnote और फुटनोट इंसर्ट करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फुटनोट और Endnote विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, इसके लिए आप सभी कर्सर को देखें या फिर पॉइंटर को, अपने पॉइंटर को मेनू बार के फाइल विकल्प पे लेकर आएँ और यहाँ से आप न्यू डॉक्यूमेंट को लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप इंसर्ट पे जाएं, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद फुटनोट और Endnote विकल्प पे क्लिक विकल्प पे क्लिक करें। फिर एक बॉक्स आएगा, यहाँ पे दो ऑप्शन हैं, नंबरिंग और टाइप। नंबरिंग के भी दो ऑप्शन है और टाइप के भी दो ऑप्शन है। बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिक और फुटनोट सेलेक्ट होता है। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप ओके कर दें। अब देखें कि आपके पहले पेज के एंड में कुछ लाइन के टाइप का आ गया। ये आपका Endnote है। यहाँ पे हमने पेस्ट किया क्योंकि पहले पेज पे हमने कॉपी किया था, इसलिए यहाँ पे अब हमने पेस्ट कर दिया। तो ये आपका पेज के एंड में नोट आ गया। अब इस पे जब भी हम अपने कर्सर को रखेंगे, यहाँ पे हैंड का साइन बन जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब भी आप इस Endnote पे क्लिक करेंगे, आपका पॉइंटर ऑटोमेटिक पेज के टॉप में आ जाएगा, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है। फिर से दोबारा से आप इंसर्ट पे जाएं, क्लिक करें यहाँ पे, उसके बाद फुटनोट और Endnote विकल्प पे सेलेक्ट करें। अब यहाँ पे नंबरिंग विकल्प के जगह कैरेक्टर को सेलेक्ट करें। यहाँ से कोई भी कैरेक्टर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ से आप इसे स्क्रॉल कर सकते हैं नीचे की तरफ।
यहाँ से सेलेक्ट करें, उसके बाद ओके पर क्लिक कर दें। वह कैरेक्टर आपके फुटनोट और Endnote विकल्प के अंदर आ जाएगा बॉक्स में और उसके बाद Endnote Endnote पे सेलेक्ट कर लें और ओके कर दें। अब देखें कि यह ऑप्शन जो है सेकंड पेज पे आ गया। फिर आप अपने राइटर के दूसरे पेज पे जाएँ, जहाँ पे आपने टेक्स्ट को टाइप किया था, वहाँ से कुछ टेक्स्ट को सेलेक्ट करें और उसे कॉपी करें। उसके बाद आप फिर अपने दूसरे राइटर के पेज पर आ जाएँ, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब यहाँ पे उसे पेस्ट कर दें। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यह ऑटोमेटिक आपके इस पेज पे पहले पेज के ऊपर आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट दूसरे पेज के फ़र्स्ट लाइन पे चले जाएँगे, जहाँ पे आपने Endnote लगाया हुआ है। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप फुटनोट पे आ जाएँगे। फुटनोट पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट पहले पेज के जहाँ फुटनोट है वहाँ पे आ जाएँगे। फुटनोट और Endnote विकल्प के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह पे डायरेक्टली जा सकते हैं बिना कर्सर और एरो की का उपयोग किए हुए। अब आप मैक्रो रिकॉर्ड करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो को देखकर अब मैक्रो के आंसर को सही करते हैं कि मैक्रो का उपयोग कैसे करना है। जैसे कि आप जानते हैं, मैक्रो से आप अपने राइटर के पेज पे जो भी टेक्स्ट टाइप करेंगे उसे रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसे अपने फ्यूचर में, भविष्य में उसका उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को टूल्स पे लेकर आएँ, मैक्रो पे जाएँ। आप यहाँ पे रिकॉर्ड मैक्रो पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब आप मैक्रो पे जाएँगे, वहाँ पे एक बॉक्स आएगा, इस बॉक्स के अंदर रिकॉर्ड मैक्रो का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है। अब ये बॉक्स आ जाएगा। इस बॉक्स को आप पिक करके कहीं भी रख सकते हैं। अब अपने राइटर के पेज पे जो भी टेक्स्ट टाइप करेंगे, वह टेक्स्ट क्या होगा, रिकॉर्ड हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। रिकॉर्ड मैक्रो करने के बाद आपको अपने राइटर के पेज पे टाइप करना है कुछ भी। आप अपना नाम, एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर एक्सेट्रा इत्यादि जो भी आप टाइप करना चाहें, या जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है वही टेक्स्ट को टाइप कर लें। यह क्या हो रहा है कि आपके मैक्रो में रिकॉर्ड हो रहा है। जब भी आपका टाइपिंग कंप्लीट हो जाए, टेक्स्ट कंप्लीट हो जाए।
उसको आप स्टॉप कर सकते हैं यहाँ से, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब आप स्टॉप रिकॉर्डिंग पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे आप अपने उस मैक्रो का नाम टाइप कर सकते हैं, किस नाम से रखना चाहते हैं आप इसे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, ऐसे आप अपने टेक्स्ट मैक्रो का नाम दे दें और यहाँ पे ओके कर दें। अब यह जो आपने टेक्स्ट टाइप किया है, वह आपके कंप्यूटर यानी राइटर के पेज के अंदर वो सेव हो जाता है। अब मान लीजिए हमें एक नए पेज को लेना है। राइटर का हमने यहाँ से नया पेज ले लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अब हम चाहते हैं कि जो हमने टेक्स्ट मैक्रो के नाम से सेव किया है, उसे हम लेकर आएँ। या तो फिर आप पूरे उस चीज़ को टाइप करेंगे। अगर आप टाइप करने के समय बचाने चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, मैक्रो के द्वारा उसे लाना होगा। उसके लिए आप टूल्स पे जाएँ, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। मैक्रो पे जाएँ, क्लिक करें यहाँ पे, या पॉइंटर को रखें। उसके बाद इस बॉक्स के अंदर आपको ऑर्गेनाइज मैक्रो पे जाना है। उसके बाद ओपन ऑफ़िस बेसिक ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए एक बॉक्स आ गया। अब इस बॉक्स के अंदर आपने जो फ़ाइल सेव की, जो टेक्स्ट सेव किया था, उस नाम को ढूंढें और उसे रन पे क्लिक कर दें। अब देखिए आपके नए नए पेज की जहाँ भी आपका कर्सर है वहाँ पे वो पूरा टेक्स्ट आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से मैक्रो से आप अपने एड्रेस, नाम, कॉन्टैक्ट नंबर, जो भी आप अपने राइटर के पेज में चाहते हैं, बार बार उसे यूज़ करते हैं, उसे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं और उसका यूज़, उसका उपयोग कर सकते हैं। अब आप फाइंड ऑप्शन में एग्जैक्ट मैच और केस ऑप्शन की मदद से कुछ वर्ड्स को बदलकर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि अब मैच केस विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को एडिट पर लेकर आए, यहाँ पे क्लिक करें, एक बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे आपको फाइंड एंड रिप्लेस विकल्प पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे मैच केस पे क्लिक करना है। अगर सही का निशान है वह चला जाएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो, अगर नहीं होगा तो वो आ जाएगा। उसे अनहाइड कर लें मैच केस के विकल्प पे। उसके बाद सर्च फॉर में टेक्स्ट को टाइप करें, फिर फाइंड पे क्लिक कर लें। अब एक और बॉक्स आएगा, वहाँ पे ओके कर दें। अब देखिए कि ये सर्च हो जाएगा। अब इसे क्लोज कर लें, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे सर्च कर लिया। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। दोबारा से एडिट पे जाएं, क्लिक करें, फाइंड रिप्लेस पे क्लिक करें। अब यहाँ पे मैच केस पे टिक का निशान करें।
अब फाइंड पे क्लिक करें, यहाँ पे यस कर दें, फिर अब एक बॉक्स आएगा, ओके करें। यहाँ पे लिख के आ रहा है सर्च की नॉट फाउंड, मतलब इसने जो हमने टेक्स्ट दिया है उसे सर्च नहीं किया, ढूंढ नहीं, हमारे डॉक्यूमेंट के अंदर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे टी हमारा स्मॉल में है। हमें मैच केस पे जब क्लिक कर देंगे सेम टेक्स्ट टाइप करना होता है। अगर हम स्मॉल लेटर या कैपिटल लेटर कुछ छोड़ देते हैं तो वह टेक्स्ट को फाइंड नहीं करता है, हमें सेम टेक्स्ट टाइप करना होता है। उसके बाद फाइंड पे क्लिक करना होता है, यस। अब देखिए यहाँ पे टेक्स्ट को वह दिखा दिया, क्योंकि हमने सेम टेक्स्ट को टाइप किया था मैच केस से सेलेक्ट करके। अब हमने यहाँ पे इसको रिप्लेस कर रहे हैं तो यह रिप्लेस हो जाएगा सेम वैसे ही। फिर आप इसे ओके कर दें, क्लोज कर दें यहाँ से, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप मैच केस विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अब आप टेक्स्ट वाइज पूरे पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टेक्स्ट फॉर्मेट विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं या टेक्स्ट फॉर्मेट विकल्प से क्या होता है। किसी एक लाइन को सेलेक्ट कर लें, उसके साइज को बढ़ा लें, फिर अगले कुछ वर्ड्स को सेलेक्ट कर लें, उसे अंडरलाइन कर लें, फिर उसके आगे के कुछ लाइन्स को सेलेक्ट करें। जैसे अभी आपने अंडरलाइन किया, अब उसके आगे के कुछ शब्द को सेलेक्ट कर लें और उसके फॉन्ट के कलर को चेंज कर लें यहाँ से, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर उसके आगे के कलर, उसके आगे के लाइन को सेलेक्ट कर लें, उसके राइटिंग को स्टाइल चेंज कर लें यहाँ से, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है वीडियो में। फिर उसके बाद ऐसे कुछ और लाइन सेलेक्ट कर लें, उसके भी फॉन्ट के स्टाइल यानी राइटिंग चेंज कर लें। फिर उसके बाद यहाँ पे कुछ और लाइन को सेलेक्ट कर लें, यहाँ से हाईलाइटिंग कर लें, जैसे कि आपको दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप अपने टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है और अपने फाइल को सेव करें और उसे क्लोज करें। उसके बाद अपने कंप्यूटर को प्रॉपरली शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने राइटर तीन के कुछ ऑप्शन का अभ्यास किया। अगली क्लास में आप सभी का प्रैक्टिकल टेस्ट होगा। आप सभी प्रैक्टिकल टेस्ट में उपस्थित रहें। उसके बाद Computer Shiksha के द्वारा आपका एक रिटन टेस्ट लिया जाएगा।